अस्सलाम वालेकुम, जय हिंद, जय महाराष्ट्र। जिस बुजुर्ग के साथ Train में बदतमीजी की गई, मारा गया, जान से मारने की कोशिश की गई, उन आरोपियों को पुलिस ने हिरासत में ले लिया। अब उनको देखना है कि ये कल जे अब जामीन पे छूटते या परसों। मेरे ख्याल से मुंबई के ऐसे वकीलों को, ठाणे के ऐसे वकीलों को इनके पर ऐसी कलम लगानी चाहिए, ऐसी धारा लगवानी चाहिए, ये 307 के तहत ना छूटे और एट्रोसिटी के तहत सात साल और 307 के तहत सात साल की सजा, दस साल की सजा काट के निकले, ताकि इससे हिंदुस्तान के उन हिंदू मुसलमान बच्चों को सीख मिलेगी कि इंसान इंसान होता है, उसकी इज्जत करना और उसकी हिफाजत करना ये इंसानियत का धर्म है। ये नेताओं के चंद गुलामों ने जिन एक रिलीजन मुसलमान को टारगेट करते चले गए जगह जगह पे, अंधभक्तों ने जो टारगेट किया, इससे क्या हुआ? चार फिरकों में बटा हुआ मुसलमान आज एक अल्लाह की पैरवी कर रहा है, एक अशहदु ला इलाहा पे चल रहा है। आज एक हो गए ना वो। तुम जितना इनको दबाओगे या अब उतना एक होंगे। तुम इनको छोड़े हुए थे, शांत थे, ये चुप थे, ऐसे कोई हादसे होते थे ना तो इग्नोर कर दिया करते थे। अब तुम जो भी हादसा करोगे, छोटे छोटे हादसे अब वो टीवी।